मेरे पास एक पत्र आता दस तारीख को कि आपको कांग्रेस पार्टी से बर्खास्त किया जाता है। उन्होंने अपने लोकसभा चुनाव में अपने बच्चे को सेव करने के लिए, अपने लड़के को सेव करने के लिए कांग्रेस का, कांग्रेस की बलि दी।
दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं deshrojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा चुनाव के अंदर चुनावी शिकस्त के बाद, चुनावी हार के बाद में कांग्रेस पार्टी के बीच में हाहाकार और कोहराम का जो माहौल है वो थमने का नाम नहीं ले रहा। मैंने आपसे अपने कई वीडियोस में शेयर किया है कि कांग्रेस की स्थिति क्या बनी हुई है। अब ताज़ा एक मामला नया सामने आया है और यह मामला अगर सही है जो कह रहे हैं कांग्रेस के प्रवक्ता Balmukund Sharma, तो फिर हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष चौधरी udai bhan जो भी हाल ही में विधानसभा का चुनाव हार गए, क्या चौधरी udai bhan के खिलाफ अब एफआईआर भी हो सकती है? ये कह रहे हैं हरियाणा कांग्रेस के प्रवक्ता रहे जो पूर्व प्रवक्ता Balmukund Sharma, जिनको कांग्रेस से सस्पेंशन का, कांग्रेस से निष्कासन का लेटर जारी हुआ चौधरी udai bhan के सिग्नेचर से। अब Balmukund Sharma कह रहे हैं कि वो इस मामले को चंडीगढ़ पंचकुला में लेकर के जाएंगे और पुलिस के पास जाएंगे एफआईआर कराने के लिए। आपको सारा वाकया बताएं कि वाकया क्या है। हालांकि जो राजनीतिक घटनाओं में रुचि रखते हैं उनको सब पता होगा, लेकिन मैं भी आपको बताता चलूं कि हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता थे Balmukund Sharma. पिछले दिनों Balmukund Sharma ने Social मीडिया पर और मीडिया कर्मियों से बातचीत में कहा कि हरियाणा प्रदेश के अंदर जो कांग्रेस विधायक दल का नेता है वो bhupindersinghhooda नहीं बनेंगे। उन्होंने कहा कि हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी जो विधायक दल का नेता का चयन होना है उसमें कांग्रेस का जो राष्ट्रीय नेतृत्व है, कांग्रेस आला कमान है, वो तय कर चुका है कि bhupindersinghhooda को विपक्ष का नेता नहीं बनाया जाएगा और bhupindersinghhooda के स्थान पर या तो अशोक अरोड़ा और या फिर चंद्रमोहन बिश्नोई, इन दोनों में से कोई व्यक्ति, कोई विधायक, कोई नेता इन दोनों में से, यानी कि अशोक अरोड़ा या चंद्रमोहन बिश्नोई में से हरियाणा विधानसभा में विपक्ष का नेता हो सकता है। हमने भी आपसे एक वीडियो में चर्चा की थी कि विपक्ष के नेता के पद पर हमने आपको तीन नाम बताए थे। आप देख सकते हैं इस वीडियो में जाकर के अशोक अरोड़ा, चंद्रमोहन या चंद्रप्रकाश। खैर, बात Balmukund Sharma की हो रही है। आज Balmukund Sharma कुछ मीडिया कर्मियों के साथ बातचीत कर रहे थे और उसमें पंचकुला से, और उसमें उन्होंने कहा कि उनको जो सस्पेंशन का ऑर्डर हुआ है, सस्पेंशन का ऑर्डर क्यों हुआ आप कहेंगे? Balmukund Sharma कह रहे हैं कि सात नवंबर को उन्होंने कहा था कि हरियाणा के अंदर विपक्ष के नेता bhupindersinghhooda नहीं बनेंगे, उनके स्थान पर चंद्रमोहन या अशोक अरोड़ा। इसके बाद में उनको लेटर जारी हुआ हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष की तरफ से, और हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष चौधरी udai bhan ने कहा कि उनकी जो गतिविधियां हैं वो पार्टी विरोधी हैं। कहा गया कि जो वो मीडिया पैनलिस्ट के तौर पर जो बातें करते हैं वो अधिकृत बातें नहीं हैं, और ऐसे आरोप लगाते हुए उनको पार्टी से सस्पेंड कर दिया गया, निकाल दिया गया।
आज कह रहे थे, शर्मा जी कह रहे थे, Balmukund Sharma जी, कि ऐसा पहली बार हुआ कि विधानसभा चुनाव हारने के बाद प्रदेश अध्यक्ष अपनी कोई ज़िम्मेदारी लें, इसकी बजाय उनको पार्टी से निकाल दिया। आप सुनिए क्या कह रहे थे Balmukund Sharma.
मेरे पास एक पत्र आता दस तारीख को कि आपको कांग्रेस पार्टी से बर्खास्त किया जाता है। मैंने उस पत्र के बारे में जैसे पत्र मिला तो उन लोगों से पूछताछ की, पार्टी में बात करते हैं तो हमें आभास हुआ कि पार्टी अध्यक्ष के साइन फर्जी हैं। उन्होंने अपने लोकसभा चुनाव में अपने बच्चे को सेव करने के लिए, अपने लड़के को सेव करने के लिए कांग्रेस का, कांग्रेस की बलि दी। अपने बेटे को बनाने के लिए चार सीटों का बलिदान दे दिया, जबकि वो बेटा ऑलरेडी एमपी था। उसके वो सीट खाली होने के बाद वो सीट गंवानी पड़ी कांग्रेस को, वो सीट भाजपा की झोली में चली गई।
तो आपने सुना इस वीडियो के अंदर वो कह रहे हैं कि मैं क्योंकि बात को रख रहा था और वो उनको हजम नहीं हो रही थी, इसलिए मुझे ये किया गया निष्कासन का आरोप ये लगा रहे हैं कि जो लेटर जारी हुआ हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के लेटर हेड तले आप देख सकते हैं इस लेटर को, और ये कह रहे हैं जो udai bhan के सिग्नेचर हैं ये डिजिटल सिग्नेचर है, ये साइन हुए पड़े हैं, उसको पेस्ट किया गया है, और आरोप लगा रहे हैं कि ये अधिकृत हस्ताक्षर नहीं है जिस पर उनको निकाला गया, और इन्हीं हस्ताक्षर को लेकर के वो आरोप लगा रहे हैं चौधरी udai bhan पर, कह रहे हैं कि वो एफआईआर दर्ज करवाएंगे। अब ये तो समय की बात है, अब भविष्य गर्भ में है कि एफआईआर होती है नहीं होती, Balmukund Sharma कहाँ जाते हैं कहाँ नहीं जाते, और उनके सस्पेंशन को पार्टी आला कमान कितनी तवज्जो देता है, आने वाले समय में क्या होता है। लेकिन Balmukund Sharma के आरोप बड़े गंभीर हैं। इसके साथ साथ ही Balmukund Sharma एक बात और कह रहे हैं, लोकसभा चुनाव को लेकर के भी बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि दीपेंद्र हुड्डा को राजनीति के अंदर जमाए रखने के लिए, अपने बेटे को सांसद बनाने के लिए राजनीतिक सौदेबाजी हुई थी। कह रहे हैं कि पांच से ज्यादा सांसद आ सकते थे, लेकिन क्योंकि बेटे को एडजस्ट करना था bhupindersinghhooda ने, इसलिए ऐसा हुआ। इसके साथ साथ आरोप ये भी लगा रहे हैं कि दीपेंद्र हुड्डा को जो चुनाव लड़ाया गया, अगर वो चुनाव नहीं लड़ाया जाता सांसद तो वो पहले भी थे, बात भी सही है, राज्यसभा के सदस्य थे दीपेंद्र हुड्डा पहले से ही। दीपेंद्र हुड्डा को राज्यसभा सदस्य चुनवाया गया था कांग्रेस के द्वारा पिछले टर्म के अंदर, जो सरकार पिछली थी 2019 से 24 वाली। और Balmukund Sharma कह रहे हैं कि दीपेंद्र हुड्डा को सांसद बनाने के लिए कई नेताओं की बलि दी गई। जो मैं आपसे कह रहा था कि कांग्रेस के अंदर हार के बाद कोलाहल है, कोहराम है, हाहाकार है, इस प्रकार की स्थिति है, और ये हमेशा हुआ भी करता है दोस्तों। जब भी कभी अच्छे दिन होते हैं अच्छे दिन वो कहीं और आप, आप ना समझिए, यानी कि जब भी सब कुछ अच्छा होता है, जीत होती है, खुशियां होती हैं, तो उनको बांटने वाले कई लोग होते हैं। और जब कभी हार होती है, जब कभी निराशा होता है, जब कभी निराशा होती है, तो फिर वो जिम्मेदारी एक दूसरे पर थोपी जाती है, डाली जाती है कि इनकी वजह से हो गया। और हरियाणा कांग्रेस के अंदर यही चल रहा है। कांग्रेस के जो चौधरी bhupindersinghhooda गुट के नेता हैं, चाहे वो चौधरी udai bhan हैं, चाहे हुड्डा साहब हैं, चाहे दीपेंद्र हुड्डा हैं, चाहे करण सिंह दलाल हैं, चाहे और तमाम नेता हैं, वो तो आरोप लगा रहे हैं ईवीएम पर, और जो दूसरे गुट के नेता हैं वो आरोप लगा रहे हैं दबी जबान में कुछ और। और Balmukund Sharma ने तो कह दिया, Balmukund Sharma तो कह रहे हैं कि udai bhan जी को होना तो ये चाहिए था कि जो खुद भी विधायक का चुनाव हार गए, हार की नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए इस्तीफा वो देते, अपनी नैतिक दायित्व समझते, लेकिन वो सब करने की बजाय उनको पार्टी से निष्कासन का ऑर्डर किया जा रहा है। इसके साथ साथ एक बात Balmukund Sharma ने और भी कही है दोस्तों। Balmukund Sharma की अगर बात माने तो फिर जो उन्होंने कहा था कि हरियाणा कांग्रेस विधायक दल का नेता bhupindersinghhooda नहीं बनेंगे, अशोक अरोड़ा या चंद्रमोहन जो उन्होंने नाम कहे, इसके साथ अब वो कह रहे हैं कि हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष बदला जाना है। चर्चाएं तो हैं और नाम भी डिस्क्लोज कर दिया। Balmukund Sharma तो नाम डिस्क्लोज कर रहे हैं, कह रहे हैं ashok tanwar बनेंगे कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष। विधानसभा चुनाव के दौरान भारतीय जनता पार्टी छोड़ करके और तीन चार पार्टियों की सैर करके वापस कांग्रेस में आने वाले ashok tanwar, Balmukund Sharma तो कह रहे हैं कि ashok tanwar कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष बनेंगे और उनके साथ चार कार्यकारी अध्यक्ष होंगे। नाम चिरंजीव राव का भी कह रहे हैं, नाम उसके अंदर आदित्य सुरजेवाला का भी कह रहे हैं और नाम अपना भी कह रहे हैं, अभी मैं भी बनूंगा उसके अंदर। तो Balmukund Sharma कह रहे हैं क्योंकि मैं प्रदेश का कार्यकारी अध्यक्ष बन सकता था इसलिए सब कुछ चल रहा है। आखिर चल क्या रहा है, आखिर हो क्या रहा है, और ये सारी बातें इस प्रकार से बाहर मीडिया में क्यों आ रही हैं? एक तरफ जहां राहुल गांधी और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे कहते हैं कि बहुत हंसाई हो चुकी, अब ये सब कुछ मीडिया में लाना बंद हो, लेकिन कांग्रेस के नेताओं का जो मीडिया पर जो ये सब कुछ चल रहा है, सोशल मीडिया पर, मीडिया पर या सामने आकर के प्रत्यक्ष तौर पर एक दूसरे पर आरोप, एक दूसरे पर हार की जिम्मेदारी थोपना, एक दूसरे की बात को काटना और इसके साथ साथ एक दूसरे का मान हनन करना। वैसे आपको क्या लगता है जो Balmukund Sharma कह रहे हैं कि क्या वाकई ashok tanwar हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अगले अध्यक्ष हो सकते हैं? आपको क्या लगता है कि क्या इसीलिए और हुड्डा साहब का विरोध करने की वजह से Balmukund Sharma को पार्टी से निकाला गया या निष्कासित किया गया?
और आपको क्या लगता है कि क्या डिजिटल सिग्नेचर जो वो कह रहे हैं Balmukund Sharma, क्या ऐसा कुछ होने पर प्रदेश अध्यक्ष udai bhan जी के खिलाफ कोई एफआईआर भी हो सकती है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहें deshrojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें deshrojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।